Hello everyone, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। मैं हूं करीना, आप सबकी ईवीएस एडुकेटर। स्वागत करती हूं आपका Magnet Brains के चैनल पर। एंड स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देती हूं कि Magnet Brains आप सभी को प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free and high quality education. जी बिल्कुल हाँ स्टूडेंट्स, इंग्लिश मीडियम चैनल पर आप सभी के लिए CBSE बोर्ड के सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। साथ में हमारा एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां पर आपको मिल जाएंगी क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सारी की सारी videos with five other state boards also. Students, वो पांच स्टेट बोर्ड्स कौन से हैं? वो है UP board, Delhi board, MP board, Bihar board and Rajasthan board. So आपको क्या करना है भाई, आपके जितने भी फ्रेंड्स, रिलेटिव्स या फिर या फिर सिबलिंग्स जो कि हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, उनको इस हिंदी मीडियम चैनल के बारे में बता देना है, ठीक है, ताकि वो क्या कर सकें भाई, ताकि वो भी एजुकेशन का पूरा लाभ ले सकें। ऑलराइट, सो जल्दी से भाई अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को बता दीजिए जो भी हिंदी मीडियम से स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, ताकि वो हिंदी मीडियम चैनल पर ज्वाइन हो जाए, ठीक है। साथ में आप सभी के लिए फुली ऑर्गेनाइज कोर्सेज अवेलेबल हैं, जैसे Vedic maths and spoken English, ठीक है, जिसमें आप सभी को डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। ऑलराइट, इसके साथ साथ भाई स्टूडेंट्स आप सभी को क्रैश कोर्स भी प्रोवाइड कराया जाता है एग्जाम टाइम में, ठीक है। आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। एंड आपको E-Notes एंड ई बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। ऑलराइट, सो हम क्या करने वाले हैं, chapter 6 living in harmony का पार्ट 4 आज शुरू करने वाले हैं, क्योंकि ये तीनों पार्ट्स यानी कि part 1, part 2 and part 3 मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, ठीक है। सो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो जाकर जल्दी से वॉच कर लीजिए भाई। करीना मैम ने बहुत ही अच्छे से आप सभी को ये chapter 6 एक्सप्लेन कर दिया है इन पार्ट्स में, ठीक है। सो मिस मत करिएगा एंड जल्दी से फिर पार्ट 4 पर आ जाइए, ठीक है। अपना फोकस बनाए रखिएगा एंड सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि आप मिलकर स्टडी करें। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो जल्दी से फोकस कर लो, अब डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, ठीक है। अब हम आज क्या समझने वाले हैं, आज हम 79 से स्टडी करेंगे, ठीक है। जो पेज 79 पर स्टूडेंट्स गिवन है वहां से हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। सो भाई ये एक न्यू टॉपिक है, this is visiting your plant friend, ठीक है। सो आपको अपने प्लांट फ्रेंड के पास क्या करना है, विजिट करना है, ठीक है। अपने अपने दोस्त से जिसने जिस भी आ, जिसने भी जिस प्लांट से दोस्ती की है उस प्लांट फ्रेंड से आपको क्या करना है भाई, मिलने जाना है, ठीक है। Alright, so when you are feeling sad, जब भी आप सैड फील करें, ठीक है, आप उदास हो, अपसेट हो या फिर बहुत ज़्यादा गुस्से में हो, ठीक है, एंग्री हो, so you can go to your plant friend. आप अपने प्लांट फ्रेंड के पास जा सकते हैं and talk to it about how you are feeling and अपने प्लांट फ्रेंड से बातें भी कर सकते हैं। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो जब भी आप सैड हो, अपसेट हो या फिर बहुत ज़्यादा गुस्से में हो, ठीक है, सो आप क्या करेंगे भाई, अपने प्लांट फ्रेंड के पास जाएंगे एंड अपने प्लांट फ्रेंड से बातें करेंगे। ऑलराइट, सो आपको अपने प्लांट फ्रेंड को बताना है कि भाई आप कैसा फील कर रहे हो उस टाइम, अगर आप सैड हैं, अपसेट हैं या फिर एंग्री हैं, तो आप सारी सिचुएशन अपने प्लांट फ्रेंड्स को बता सकते हैं। अब स्टूडेंट्स आप सोचोगे ये क्या बोल रही करीना मैम, प्लांट फ्रेंड से बातें कौन करता है भाई, प्लांट से बातें कौन करता है, है ना, आप ये यही सोच रहे हैं, राइट। लेकिन स्टूडेंट्स प्लांट्स भी सुनते हैं, जैसे हम बातचीत कर सकते हैं स्टूडेंट्स, हम ह्यूमन बींग्स बातें कर सकते हैं, है ना, जैसे एनिमल्स बातें कर सकते हैं, है ना, बर्ड्स साथ में सिंग करती है, बर्ड्स आपस में बातचीत करती हैं, दूसरे एनिमल्स भी बातचीत कर सकते हैं एक दूसरे से, राइट। लेकिन स्टूडेंट्स प्लांट्स भी बातें करते हैं, है ना। सो प्लांट्स हमारी बातें भी सुनते हैं, ऑलराइट। सो भाई अब बिल्कुल आपने अपने प्लांट फ्रेंड से दोस्ती की है, है ना, उसको फ्रेंड बनाया है, सो आप जाकर अपनी सारी सिचुएशन भी उन्हें बता सकते हैं। You can also talk to your plants when you are happy. जब आप, ज़रूरी नहीं है भाई, ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है कि जब आप गुस्से में हो या फिर सैड हो, है ना, आपका मूड ख़राब हो तभी आप जाए। जब आप खुश हो, जब आप हैप्पी हो तब भी आप जा सकते हैं भाई स्टूडेंट्स, वो हैप्पीनेस भी आप अपने प्लांट फ्रेंड से शेयर कर सकते हैं, है ना। So how did you feel after sharing your feelings with the plant? आपको कैसा फील हुआ भाई आप बताइएगा ज़रूर। जब भी आप प्लांट फ्रेंड के पास गए, आपने ये एक्टिविटी को किया, तो आपको कैसा फील हुआ अपने प्लांट फ्रेंड से बात करते हुए, ठीक है। Plants also need our care and support. भाई जैसे हमें केयर एंड सपोर्ट की ज़रूरत होती है, है ना, हमारी मम्मी हमेशा हमारी केयर करती है, हमें सपोर्ट करती हैं, है ना, हमें अच्छे से पढ़ाती हैं, जब हम बीमार हो जाते हैं तो हमारी केयर करती हैं, राइट। वैसे ही स्टूडेंट्स प्लांट्स को भी क्या चाहिए रहती है, केयर चाहिए रहता है एंड सपोर्ट चाहिए रहता है, ठीक है। Plants also need care and support. Plants को भी केयर की ज़रूरत होती है, सपोर्ट की ज़रूरत होती है। सो do animals, animals को भी सेम इस सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, है ना। आपने देखा होगा कि पपी यानी कि एक छोटा सा डॉग है ना, सो वो डॉग का बेबी जो होता है भाई, सो हमेशा पपी की केयर कौन करता है, पपी की केयर कौन करते हुए देखा होगा आपने, हमेशा उसकी मम्मा को देखा होगा, है ना। आपने डॉग को देखा होगा कि भाई डॉग्स हमेशा अपने पपीज़ के पीछे भागते रहते हैं, केयर करते हैं, हमेशा अपने पास ही संभाल के रखते हैं पपीज़ को, राइट। सो भाई एनिमल्स को भी सपोर्ट एंड केयर की ज़रूरत होती है। We can all help each other, हम सब एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, हम प्लांट्स की केयर कर सकते हैं, हम एनिमल्स की केयर कर सकते हैं, है ना। ऐसे छोटे छोटे टास्क आप करके, जैसे कि आपने प्लांट्स को वाटर किया, ये एक टास्क हो जाएगा भाई कि आपने प्लांट की केयर की है, राइट। सो उसे अपनी हैबिट बना लीजिए, है ना। आपके घर के आपके घर के पास में कोई भी लाइक नेबरहुड में कोई भी आपको एनिमल दिख रहा है भाई, काउ दिख रही है, गोट दिख रही है, है ना, डॉग्स या फिर कैट दिख रही है, भाई उन्हें फीड करिए, ठीक है। आप उन्हें भाई फूड आइटम दीजिए, पानी का पॉट भर के दे सकते हैं ताकि वो उन्हें प्यास लगी हो तो पानी पी सकें, राइट। आप बर्ड्स के लिए पॉट रख सकते हैं टेरेस पर या बालकनी में, स्क्विरल्स के लिए रख सकते हैं, है ना। थोड़े बहुत चावल के दाने यानी कि राइस रख सकते हैं आप, ताकि बर्ड्स खा सके, है ना, उनका पेट भरा रहे, है ना। आप डॉग्स को क्या दे सकते हैं, ब्रेड, चपाती, मिल्क, राइट। सो ये छोटे छोटे टास्क हम सब कर सकते हैं, ऐसे ही हम एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो हमेशा हमें क्या करना है भाई, we should always help each other. हमें हमेशा प्लांट्स की हेल्प करनी है, एनिमल्स की हेल्प करनी है, बदले में हमेशा वो भी हमारी हेल्प करेंगे, है ना। एक बार आप करके देखिए, एक डॉग को आप फूड आइटम दे के देखिए, है ना, वो वो डॉग हमेशा आपके घर की केयर करेगा, है ना, आप आपके घर को प्रोटेक्ट करेगा, आपको प्रोटेक्ट करेगा वो डॉग, ठीक है। समझ गए आप सब। सो भाई आपको भी ऐसे ही हमेशा हेल्प करनी है। यहाँ पर देख रहे हैं पिक्चर में ये दो किड्स, ये जो छोटे से स्टूडेंट्स है भाई, चाइल्ड हैं, है ना, जो ये चिल्ड्रन आप देख रहे हैं यहाँ पर एक पेड़ को क्या करें, हग कर रहे हैं, ढेर सारा लव दे रहे हैं, है ना। एंड बदले में ये पेड़ क्या दे रहा है इनको, शेड दे रहा है, राइट। ये छाव में खड़े ठंडक मिल रही है इनको, फ्रेश एयर मिल रही है। तो स्टूडेंट्स हमेशा जब हम प्लांट्स की हेल्प करते हैं ना, तो बदले में हमें भी कुछ मिलता ही है। ऑलराइट, समझ गए आप सब। So we should always help each other. अब स्टूडेंट्स एक एक्टिविटी गिवन है, हम इसे देख लेते हैं क्या है। गेस हु आई एम, हमें गेस करना है कि भाई ये कौन है। ऑलराइट, सिट इन पेयर्स, जल्दी से पेयर्स में बैठ जाइए, ठीक है, अपने फ्रेंड के साथ बैठ जाइए। One of you will think of the name of an animal, bird, insect और tree and whisper it in the ear of your partner. चलिए, सो आपको क्या करना है, पेयर्स में बैठ जाना है, है ना। सो, एक इंसान क्या करेगा भाई, एक स्टूडेंट क्या करेगा, one of you will think of the name. आपको एक, मतलब आप जिस पेयर में बैठे हैं उसमें से एक नेम सोचेगा। किसका नेम सोचना है, एक एनिमल का, बर्ड का, या फिर इंसेक्ट का, या फिर किसी भी ट्री का नेम सोच लेना है अपने माइंड में एंड उससे बताना है, धीरे से कानों में बताना है, विस्पर करना है किसको, अपने पार्टनर को, ठीक है। स्टूडेंट्स अपने पार्टनर के कान में वो बता देगा। Make sure you don't say it too loud, इसे बहुत तेज नहीं बोलना है, इसे बस धीरे से कानों में बोलें ताकि कोई सुन ना सके, ठीक है। Your partner will have to act and move like the animal, bird or insect and the class will have to guess it. ठीक है, सो ये एक्टिविटी आप क्लास में परफॉर्म ज़रूर करिएगा, ठीक है। आप अपनी टीचर से भी कह सकते हैं, है ना। आपको क्या करना है, पेयर्स में बैठ जाना है, ठीक है, अपने पार्टनर के साथ। पार्टनर एक नेम सोचेगा किसी भी एनिमल का, ट्री का, इंसेक्ट का, ठीक है, एंड अपने पार्टनर के कानों में धीरे से बता देगा ताकि कोई भी सुन ना सके, ठीक है। अब जिस पार्टनर के कानों में वो नेम बताया है वही पार्टनर क्लास के सामने क्या करेगा, एक्ट करेगा, ठीक है। वही एक्ट किस, अच्छा कौन सा एक्ट करना है भाई, जो नाम कानों में बताया ना उसी का ही एक्ट करना है भाई। जैसे कि अगर सपोज एनिमल का नाम बताया है, है ना, फॉर एन एग्जाम्पल भाई डॉग, ठीक है, सो डॉग की आवाज़ निकाल सकते हैं या फिर कैट, कैट की आवाज़ निकाल सकते हैं, है ना। तो स्टूडेंट्स ऐसे ही पार्टनर को क्या करना है भाई, एक्ट करना है। जिसका भी जो जिस पार्टनर ने जो भी नेम सोचा है एंड आपके कानों में बताया है, है ना, वही नेम जो एनिमल का हो सकता है, जो ट्री का हो सकता है, ठीक है, उसकी क्या करनी है, एक्टिंग करनी है। ऑलराइट, सो फिर उसके बाद जो पूरी क्लास है वो क्या करेगी, गेस करेगी कि वो कौन सा एनिमल है या फिर ट्री है या फिर इंसेक्ट है। You can switch roles after this. ऐसे ही आप फिर बाद में पार्टनर के साथ रोल्स को स्विच कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने एक्टिंग की है तो अब नेक्स्ट टर्न में आप क्या करेंगे, पार्टनर के कानों में आप नेम बता सकते हैं एंड फिर आपका पार्टनर क्या करेगा भाई, एक्ट करेगा पूरी क्लास के सामने। ऐसे ही आप रोल्स को स्विच करते हुए गेम को प्ले करेंगे एंड पूरी क्लास क्या करेगी भाई, गैस करेगी नेम को, है ना। वो नेम इंसेक्ट का हो सकता है, एनिमल या फिर ट्री का, राइट स्टूडेंट्स। सो भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है, ज़रूर प्ले करिएगा। आप घर में भी खेल सकते हैं, है ना, अपने पेरेंट्स के साथ, ग्रैंड पेरेंट्स के साथ, राइट, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी इस गेम को एंजॉय कर सकते हैं। ऑलराइट, सो आपको पेयर्स में बैठना है, एनिमल, बर्ड, इंसेक्ट और ट्री का नेम सोचना है एंड पार्टनर के कानों में बताना है एंड फिर उसकी एक्टिंग करनी है ताकि फिर सब लोग गेस कर पाए, ठीक है। चलिए, सो बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है, जरूर करिएगा एंड कमेंट सेक्शन बताइएगा कि भाई कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका, ठीक है। For example Gopa's friend Ali whispered frog, ठीक है। सो जो गोपा का फ्रेंड था, है ना, गोपा का फ्रेंड कौन है, अली। अली ने क्या बताया, नाम बताया, फ्रॉग बताया, ठीक है। किसको बताया भाई, गोपा के कानों में, है ना, इनटू हिज ईयर, ठीक है। Gopa's friend Ali whispered frog into his ear, ठीक है। सो गोपा का जो फ्रेंड है अली, अली ने क्या नाम सोचा था, फ्रॉग, और फ्रॉग ये नाम अपने फ्रेंड के कानों में धीरे से बोला, ठीक है। What do you think Gopa did? अब फिर गोपा ने क्या किया भाई, क्या सोचते हैं अब गोपा ने क्या किया होगा? Sukhiya's friend Surya whispered people. अब जो सुखिया का फ्रेंड है, ठीक है, सुखिया का फ्रेंड कौन है, सूर्या। सूर्या ने कौन सा नाम सोचा, पीपल। ये एक पेड़ का नाम है, है ना, पीपल। सो ये पीपल जो नाम है ये अपने फ्रेंड के कानों में विस्पर किया। What do you think Sukhiya did? Sukhiya ने क्या किया होगा भाई, एक्टिंग की होगी, है ना, एक पीपल ट्री बन गया होगा। तो आप सोच पा रहे हैं, आप इमेजिन कर पा रहे हैं कैसे एक्टिंग की होगी, फ्रॉग की कैसे एक्टिंग करेगी, फ्रॉग की तरह, मेंढक की तरह भाई हॉप कर सकते हैं, है ना, ऐसे ही एक्टिंग हो सकती है, राइट, आवाजें निकाल सकते हैं या तो फिर, ठीक है। तो चलो भाई देखते हैं आगे। Hint, do it yourself with the help of your parents और टीचर्स। ठीक है, आपको पेरेंट्स की हेल्प से आ, ये परफॉर्म करनी है एक्टिविटी, या फिर टीचर की मदद से आप क्लासरूम में कर सकते हैं, या फिर घर पर भी ये गेम को प्ले कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ज़रूर एंजॉय करिएगा भाई, बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है स्टूडेंट्स। ठीक है, अब डू you know, एक इंफॉर्मेशन है आप सबके लिए, अ ट्रू स्टोरी, ये एक ट्रू स्टोरी है। ठीक है, सच्ची कहानी है, मैं आप सबको बता देती हूँ क्या कहानी है। This is a story of small town called Valparai. ठीक है, यानी कि एक ये छोटे से गांव की कहानी है, है ना, एक स्मॉल टाउन की कहानी है जिस टाउन का नाम क्या है, वलपराई। ठीक है, समझ गए। इन तमिलनाडु, है ना, ये तमिलनाडु में एक छोटा सा क्या है, टाउन है, स्मॉल टाउन है। ठीक है, उसका नाम है ये Valparai. Throughout the school year the children and teachers in different schools in Valparai look for and record birds that come to their town. So क्या करते हैं भाई, ये पूरा साल, यानी कि पूरे साल में ही क्या करते हैं, स्कूल में, स्कूल के जितने भी बच्चे हैं, टीचर्स हैं ना, ये डिफरेंट स्कूल्स में जाते हैं। ठीक है, एंड क्या करते हैं, बर्ड्स को रिकॉर्ड करते हैं, record birds come to their town. ठीक है, दूसरे दूसरे स्कूल्स में जाते हैं, विजिट करते हैं एंड देखते हैं कि भाई कौन सी कौन सी बर्ड्स वहाँ पर आ रही है, रिकॉर्ड करते हैं अच्छे से, ऑब्जर्व करते हैं उनकी सारी ऑब्जर्वेशंस को। ठीक है, सारी ऑब्जर्वेशंस अच्छे से भाई नोट करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं अच्छे से बर्ड्स को, राइट। सो भाई बहुत ही अच्छी बात है ये, ये स्टोरी है एक छोटे से टाउन की। कहाँ पर है ये टाउन भाई, तमिलनाडु में ये टाउन है, इसका नाम है वलपराई। ठीक है, सो पूरे साल में throughout the school year, पूरा साल भर में क्या होता है, द चिल्ड्रन एंड टीचर्स, ठीक है, ये बच्चे और टीचर्स डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स के, है ना, सारे टीचर, सारे स्कूल्स के सारे चिल्ड्रन, यानी कि सारे बच्चे स्टूडेंट्स क्या करते हैं वलपराई, इस छोटे से टाउन में क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं बर्ड्स को। ठीक है, दे रिकॉर्ड, ठीक है, सबसे पहले तो वो बर्ड्स को ढूंढते हैं, है ना, कि कहाँ पर कौन सी बर्ड बैठी है, they look for birds and they record the birds. ठीक है, जो भी उनके गांव में, यानी कि इस छोटी सी प्लेस पर, छोटे से टाउन में जितनी भी बर्ड्स आती हैं, ठीक है, उसको ढूंढते हैं कि कहाँ पर कौन सी बर्ड बैठी है एंड रिकॉर्ड करते हैं। ऑलराइट भाई, बहुत ही अच्छी बात है। ठीक है, सो डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स को आ, देखते भी हैं एंड देखते हैं कि भाई कौन सी बर्ड क्या कर रही है, ऑब्जर्व करते हैं सारी बातें एंड रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, चलिए, सो इसी के साथ भाई अब आगे देख लेते हैं हम, just after the rains and in the winter months they plan a special welcome for these birds. So ये कब होता है, ये एक्टिविटी कब होती है, ये एक्टिविटी होती है रेनी सीजन के बाद, जस्ट आफ्टर द रेन्स। ठीक है, जैसे जैसे बारिश आ, होती है, बारिश के बाद, ठीक है, यानी कि बारिश के अगले दिन, है ना, जैसे कि आज अगर रेन हुई सो कल, है ना, मतलब कि अगर आज रेन हुई है तो कल वो क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं एक्टिविटी को, ठीक है, इस एक्टिविटी को फॉलो करते हैं। और ये कब होता है भाई, and in the winter months, ठीक है, यानी कि सर्दी के मौसम में भी होता है, ठीक है, क्योंकि भाई बारिश के बाद ये जो बर्ड्स है ना वो हमेशा पेड़ों पर रहती है, है ना, अपने शेल्टर में रहती है, है ना, और प्रोटेक्टेड रहती है। विंटर मंथ्स में, सर्दी के मौसम में भी कहाँ रहती हैं, पेड़ों पर रहती हैं, अपने आप को सेफ रखती हैं, है ना। सो भाई विंटर सीजन में और रेनी सीजन में बहुत सारी बर्ड्स ट्रीज पर ही नजर आती हैं, क्योंकि वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए छुप जाती हैं अपने शेल्टर में, है ना। सो जब जस्ट आफ्टर द रेन्स, जैसे ही बारिश होती है या फिर सर्दी के मौसम में ये बर्ड्स को रिकॉर्ड करते हैं। They plan a special welcome, एक स्पेशल welcome भी प्लान करते हैं इन बर्ड्स के लिए, ठीक है। Grey wagtails, these birds commonly known as Valathi Kuruvi in Tamil, ठीक है। सो ये जो ग्रे वैक्टेल्स है ना, ये वहां पर बहुत ज्यादा क्या है, पॉपुलर है, ये बर्ड्स वहां पर बहुत ज्यादा दिखाई देती है। एंड इन बर्ड्स के लिए भाई welcome भी प्लान किया जाता है, ठीक है, अच्छे से इनका स्वागत किया जाता है। आप सोच रहे हैं ये है भाई ग्रे वैक्टेल, बहुत ही सुंदर लग रही है, है ना स्टूडेंट्स। सो ये ग्रे वैक्टेल के लिए welcome भी प्लान किया जाता है। And these birds commonly known as Valathi Kuruvi, ठीक है, इनको तमिल में क्या बुलाते हैं, वालाती तो कुरुवी, ठीक है। During the cold winter months the grey wagtails arrive all the way from the mountains to the warmer parts of India and stay there for few months. अब स्टूडेंट्स आपको पता है कि इनका welcome क्यों किया जाता है, क्या रीजन है इसके पीछे का, है ना। ये बर्ड्स भाई इतनी स्पेशल क्यों है, मैं बता देती हूँ भाई। During the cold winter months, यानी कि सर्दी के मौसम में, है ना, बहुत भाई जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है, कोल्ड विंटर मंथ्स में द ग्रे वैक्टेल्स, ये जो वालाती कुरुवी है, जिसको तमिल में लाइक इन बर्ड्स को क्या बोला जाता है, वालाती कुरुवी, है ना, ये ग्रे वैक्टेल्स आती है, कहाँ से आती है, all the way from the mountains, पहाड़ों से, माउंटेन्स से, ठीक है। माउंटेन्स पे आपको पता है ना स्टूडेंट्स, वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, ठीक है, वहाँ पर माउंटेन्स पर हर जगह बर्फ़ होती है, पूरा जो पहाड़ होता है, है ना, पूरे जो माउंटेन्स होते हैं किससे ढके हुए होते हैं, आइस से, स्नो से, राइट। सो ये माउंटेन्स पर जब इतनी ज़्यादा भाई कोल्ड होते हैं, वहाँ पर इतने जो वेदर है इतने चिल्ली होते हैं, इतनी ज़्यादा ठंड होती है, तो ये बर्ड्स आती है वार्मर पार्ट्स पे, यानी कि जहाँ पर थोड़ी गर्मी हो, है ना, इनको थोड़ी गर्मी मिले, क्योंकि ये इतने ठंडे मौसम में रहती हैं। सो इनको क्या चाहिए, इनकी बॉडी को चाहिए हीट, तो ये आ जाती हैं गर्म जगहों पर जहाँ पे थोड़ी सी गर्मी हो। सो ये वार्मर पार्ट्स में आती है इंडिया में and stay there for few months, and वहाँ पर कुछ महीनों के लिए रहती हैं एंड फिर वापस माउंटेन्स में चली जाती हैं, ठीक है। कुछ महीने ये कहाँ बिताती है, वार्मर पार्ट्स में, ताकि उनकी बॉडीज हीट अप हो जाए, ठीक है। सो वो हीट लेने के लिए वार्मर पार्ट्स पे, यानी कि इन जगहों पर आती है जहाँ पर थोड़ी बहुत गर्मी हो, ठीक है, थोड़े वार्म इलाकों पर आ जाती है एंड जैसे ही इनकी बॉडी हीटअप हो जाती है, जैसे ये वापस माउंटेन्स में चली जाती हैं। ठीक है, सो ये कुछ महीनों के लिए वार्मर पार्ट्स में ही रहती हैं। ठीक है, तो इसलिए इनका है वेलकम किया जाता है स्टूडेंट्स, इसलिए इनका जो वेलकम है प्लान किया जाता है, जैसे इन बर्ड्स को वेलकम किया जाता है एंड रिकॉर्ड किया जाता है पूरे साल भर। ठीक है, सो कौन रिकॉर्ड करता है भाई? Teachers and students of the schools. ठीक है, ये स्कूल्स कहाँ पर है भाई? ये टाउन में है, एक छोटे से टाउन में, तमिल के एक छोटे से टाउन है। कौन सा टाउन है भाई स्टूडेंट्स? वालपराई। ठीक है, आप स्पेलिंग देख लीजिए अच्छे से, ये टाउन का नेम है, अच्छे से इसे देख लीजिएगा। ठीक है, सो अब हम आगे पढ़ते हैं। And when the first grey wagtails arrive in Valparai, the children and teachers celebrate their arrival by putting up welcome posters for the birds and they distribute sweets to everyone. So students, कैसे वेलकम किया जाता है? जब ये सबसे पहले ये ग्रे वैगटेल्स जब आती है, है ना, जब पहली बार आती हैं, है ना, फर्स्ट, फर्स्ट टाइम जब आती है तो क्या किया जाता है? ये जो चिल्ड्रन यानी कि जो बच्चे हैं स्कूल्स के जो टीचर्स हैं ना, ये सेलिब्रेट करते हैं साथ में मिलकर, है ना, इनका अराइवल है जब होता है तो सेलिब्रेट करते हैं by putting up welcome posters. ठीक है, सो हर जगह वेलकम पोस्टर्स लगा दिए जाते हैं, है ना, ये बर्ड्स के जो वेलकम पोस्टर्स हैं लगा दिए जाते हैं हर जगह, वैगटेल वैगटेल के पिक्चर्स रहते हैं। Alright, for the birds and distribute sweets to everyone, and सबको स्वीट्स बांटे जाते हैं। ठीक है, एंड इन बर्ड्स की भी बहुत ज़्यादा खातिरदारी की जाती है, इनको अच्छे से पानी पिलाया जाता है, ग्रेन्स खिलाए जाते हैं, हर जगह ग्रेन्स भी रखे रहते हैं ताकि बर्ड्स का भी पेट भरा रहे, है ना, पॉट्स भरे रहते हैं, राइट। सो ऐसे ही इनका वेलकम होता है। देख रहे हैं आप कि भाई वालपराई ये जो छोटा सा टाउन है, यहाँ के स्टूडेंट्स टीचर्स कितने ज़्यादा स्मार्ट हैं, बर्ड्स के लिए इतना कुछ कर रहे हैं, है ना। सो हम भी भाई ऐसे छोटे से टास्क तो बिल्कुल ही कर ही सकते हैं स्टूडेंट्स, जहाँ पर हम अपने घरों के बाहर पॉट्स फिल करके रख सकते हैं, थोड़े से ग्रेन्स रख सकते हैं, है ना, टेरेस पे या फिर बालकनी में, राइट। सो भाई आप भी बिल्कुल ऐसे ही बर्ड्स की हेल्प करें, है ना। सो क्वेश्चन वन यहाँ पूछा गया है, क्या है वो question? Do you know why these birds are called wagtails? आपको पता है कि इन बर्ड्स को हम वैगटेल्स क्यों कहते हैं? ठीक है, क्यों कहते हैं भाई, देख लेते हैं। Grey wagtails are grey and have a habit of pumping और वेगिंग देयर टेल्स। अब भाई ये जो ग्रे वैगटेल्स है ना, इन्हें सबसे पहले तो ग्रे क्यों नाम दिया गया? क्योंकि इनका कलर कैसा होता है? ग्रे होता है। जैसे कि अभी हमने पिक्चर में देखा, ये ग्रे कलर की होती हैं, इसलिए इन्हें ग्रे वैगटेल नाम दिया गया। सबसे पहले ग्रे कलर की होती हैं and have a habit of pumping और वेगिंग देयर टेल्स। तो ये अपनी अ, इनके पीछे एक टेल होती है, एक छोटी सी पूंछ होती है, ये हमेशा अपनी टेल को क्या करती रहती है, वैग करती रहती है। ठीक है, इधर से उधर अपनी टेल का मूवमेंट करती रहती हैं या फिर अपनी टेल को पंप करती रहती हैं। ठीक है, hence these are name. So इस वजह से इनका नाम पड़ गया ग्रे वैगटेल्स। ठीक है, ग्रे क्यों है?
है ना। ग्रे नाम क्यों जुड़ गया आगे? क्योंकि कलर की वजह से। एंड वैगटेल्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये टेल को क्या करती रहती है, हमेशा वैग करती रहती है, इनकी टेल का हमेशा मूवमेंट होता रहता है, है ना, इसलिए इन्हें नाम दिया गया है ग्रे वैगटेल्स। ऑलराइट, यहाँ पिक्चर में आप देख सकते हैं ये टेल जो है इनकी, ये टेल को हमेशा क्या करती रहती है, मूव करती रहती है, है ना, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, ग्रे वैगटेल्स। एंड कलर भी आप देख रहे हैं ना कैसा है, ग्रे कलर का है। सो ये पोस्टर्स हर जगह लगा दिए जाते हैं वालपराई में, इस छोटे से टाउन में, इनका welcome करने के लिए। ऑलराइट स्टूडेंट्स, समझ गए आप? ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन टू देख लेते हैं। Do you want to give a title to the story? क्या आप इस स्टोरी को एक टाइटल देना चाहते हैं? चलिए हम टाइटल दे देते हैं बिल्कुल इस स्टोरी को, welcome grey wagtails. ठीक है भाई, स्वागत है आप सभी का, है ना, आप सारी बर्ड्स का स्वागत है, welcome grey wagtails, है ना, सही टाइटल है ना बिल्कुल। एंड ये ट्रू स्टोरी स्टूडेंट्स, ये तमिलनाडु में जो एक छोटा सा टाउन है, है ना, जो मैंने आपको बताया, वालपराई। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो ये छोटे से टाउन में, ठीक है, क्या है भाई, टाउन है वालपराई, ठीक है। एंड यहाँ के सारे स्कूल्स के, है ना, इस टाउन के सारे स्कूल्स के चिल्ड्रन, टीचर सब मिलकर ये बर्ड्स का welcome करते हैं। ऑलराइट, हर जगह पोस्टर्स लगाते हैं, ठीक है, अच्छे से खातिरदारी करते हैं इनकी, है ना, फूड देते हैं इनको खाने के लिए, वाटर देते हैं पीने के लिए, राइट। सो एकदम अच्छे से इंतजाम करते हैं। एंड भाई इसके साथ साथ सबको स्वीट्स भी बांटे जाते हैं, ठीक है। They also distribute sweets to everyone. इस टाउन में सबको अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बांटी जाती है, स्वीट्स बांटे जाते हैं, या फिर चॉकलेट्स या कैंडीज बांटी जाती है, ठीक है, समझ गए आप सब। सो, हमें भी बिल्कुल ऐसे ही बर्ड्स की क्या करनी है भाई, केयर करनी है, जैसे मैंने आप सबको बताया, है ना। सो, हमेशा हम क्या करेंगे, बर्ड्स की केयर करेंगे, राइट। भाई तमिलनाडु के टाउन के जो स्टूडेंट्स इतने ज़्यादा स्मार्ट हैं, इनके टीचर्स इतने स्मार्ट हैं, है ना। सो, भाई हम भी स्मार्ट बन सकते हैं ऐसा छोटे से टास्क को कंप्लीट करते हुए, राइट। जैसे अपनी हैबिट बना लीजिए, जैसे ही मॉर्निंग में उठें आप पॉट फिल कर दीजिए वाटर से, थोड़े से ग्रेन्स रख दीजिए। आपके घर में कभी कुछ खाना बच जाए, है ना, सो आप एनिमल्स को फीड कर दीजिए, राइट। कभी चपाती बच जाती है, थोड़े से चावल बच जाते हैं घर में, राइस, वो राइस आप रख सकते हैं, है ना। सो भाई कोई बड़ी बात नहीं है, हम सब ऐसे ही छोटे छोटे टास्क कंप्लीट कर सकते हैं, राइट। सो चलिए स्टूडेंट्स फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार वीडियो में, लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। जितने स्टूडेंट्स वॉच करें जल्दी से लाइक करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी तो पता चले इन ग्रे वैगटेल्स के बारे में, राइट। एंड Magnet Brains को कर लो सब्सक्राइब। Magnet Brains आप सभी को हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं आप सभी के लिए, जैसे English and Hindi medium, English में CBSE board and Hindi medium के फाइव स्टेट बोर्ड्स अवेलेबल हैं भाई, सारे वीडियोस मिल जाएंगे, जैसे Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. The fully organise courses भी अवेलेबल हैं, Vedic maths and spoken English, जिसमें डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए जाते हैं। क्रैश कोर्स भी आपको फुल एग्जाम टाइम में कवर करवाया जाता है, ठीक है। सबको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। ये रहे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp, यहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए, ठीक है, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। ये रहा Magnet Brains का एप्लीकेशन एंड वेबसाइट, इसे अच्छे से चेक कर लीजिएगा, विजिट कर लीजिएगा, कोई भी चीज़ मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। So students, e notes and e books का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे ग्रैब करने के लिए लिंक को चेक करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे स्टूडेंट्स, तब तक के लिए bye bye, take care and keep learning, stay safe and stay happy.